Hello everybody, I'm Dr. Sonal Jain and I'm working as consultant dermatologist and hair transplant surgeon at Narayana Hospital, Barasat. हम आज ये video इसलिए बना रहे हैं क्योंकि गर्मियाँ बहुत बढ़ गई है और बहुत लोग हमें पूछते हैं कि हमें अपनी स्किन को अच्छा रखने के लिए समर्स में क्या रूटीन फॉलो करना चाहिए। तो इस पूरे रूटीन के बारे में आज मैं आपको बताऊंगी और मैं ये भी बताना चाहूँगी कि इस रूटीन का सिर्फ एक ही बेस है, पानी पानी पानी। सो, जितना हो सके पानी बार बार पीजिए, so that not only your body gets hydrated but also your skin is also hydrated. इसके अलावा लो, ये तो एक जनरल बात हो गई, पानी पीना, फ्रेश फ्रूट जूस पीना, आम का पन्ना या फिर छाछ वगैरह स्किन के लिए और आपकी बॉडी के लिए, दोनों के लिए गर्मी में बहुत अच्छा है। तो ये एक जनरल चीज़ है। इसके अलावा कुछ स्पेसिफिक रूटीन जो अपनी स्किन के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, उसमें बेसिकली चार चीज़ें हैं। पहली चीज़ एक moisturizer. जनरली हम सोचते हैं कि गर्मियों में पसीना बहुत आता है, स्किन ऑयली हो जाती है, तो moisturizer की ज़रूरत नहीं, पर ऐसा नहीं है, क्योंकि ज़्यादा पसीना आने से dryness भी होती है स्किन में। इसलिए हमेशा कोशिश करें एक वाटर बेस्ड या तो जेल बेस्ड moisturizer आप अपने चेहरे पे लगाते रहिए इवन इन समर्स। इसके अलावा जो जेल बेस्ड होगा वही आपके लिए अच्छा रहेगा, क्रीम्स को ज़्यादा यूज़ ना करें, हैवी क्रीम। दूसरी चीज़ है sunscreen. Sunscreen भी समर्स में बहुत ज़रूरी है क्योंकि ऑफकोर्स सनरेज बहुत ज़्यादा रहती हैं, तो जितना हो सके कोशिश करिए कि आप घर के अंदर रहें और अगर बाहर जाते हैं तो 15 से 30 मिनट पहले एक SPF 50 का sunscreen अपने चेहरे पर लगाएं। पसीना आने के बाद हाथों हाथ चेहरा धो के वापस sunscreen लगाएं। तीसरी चीज़ फेस वॉश। जनरली हम लोग पेशेंट्स को जिनकी स्किन सेंसिटिव होती है उनको कहते हैं कि क्लेंजर से अपना चेहरा साफ़ करें, जो कि अल्कोहल बेस्ड होता है, जो स्किन को ड्राई नहीं होने देता है। इसके अलावा जिनकी ऑयली स्किन होती है वो वन परसेंट सैलिसिलिक एसिड वाला फोमिंग फेस वॉश यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद सबसे लास्ट चीज़ है मेकअप। बहुत लोग बहुत लोगों को जॉब्स की वजह से मेकअप करना होता है। जनरली हम समर्स में कहते हैं कि एक नो मेकअप लुक आपके लिए सबसे अच्छा है, लेकिन फिर भी अगर आपको मेकअप करना है तो एक लाइट मेकअप करिए जिसमें आप एक लाइट फाउंडेशन, इसके अलावा काजल और जस्ट लिप बाम से ही अपना काम चला सकते हैं। तो अगर आप ये चार पांच चीज़ें फॉलो करेंगे तो आपकी स्किन हमेशा अच्छी रहेगी and you will have a healthy and happy summer. Thank you.